सो, आज का जो टॉपिक है वो है azithromycin medicine. So azithromycin medicine के क्या यूजेस हैं या फिर साइड इफ़ेक्ट हैं वो हम जानेंगे। सो, सबसे पहले Azithromycin मेडिसिन एक प्रकार के एंटीबायोटिक मेडिसिन होती हैं जो कि सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में मदद करती है। और ये किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो उसके लिए one of the most effective medicine होती है। अब Azithromycin जो होती है वो टैबलेट के फॉर्म में भी प्रेजेंट है और इसके अलावा ये सिरप के फॉर्म में और कैप्सूल के फॉर्म में आती है। और Azithromycin जो मेडिसिन है वो 500 mg और 250 mg में अवेलेबल रहती है। इसकी और भी अदर वेराइटीज़ देखने को मिलती है। इसके अलावा ये एक प्रकार की ऐसी मैक्रोलाइड टाइप ऑफ एंटीबायोटिक है जो कि बिलोंग करती है, जिसके अंदर क्लास है जैसे कि क्लेरिथ्रोमाइसिन है या फिर एरिथ्रोमाइसिन भी इससे बिलोंग करती है। अब हम जानें कि इसके यूजेस में किन किन प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने में ये मदद करता है। सो सबसे पहले आई इन्फेक्शन, अगर किसी भी व्यक्ति को आई इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं या हो जाता है तो ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। इसके अलावा ईयर इन्फेक्शन मीन्स अगर आपके मिडल ईयर में अगर वहाँ पे कोई इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस होता है और ऐसी कंडीशन देखने को मिलती है तब भी Azithromycin 500 बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा हम देखें तो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, अगर किसी भी प्रकार का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है specially in the condition like pneumonia, pneumonia की कंडीशन में बहुत अच्छा इसका रोल होता है और उसमें भी ये हेल्प करता है। इसके अलावा ट्रेवलर्स डायरिया, अगर किस ये एक प्रकार की ऐसी डिसीज़ होती है जिसमें अगर पर्सन ट्रेवल कर रहा होता है उसके कारण अगर ये कॉम्प्लिकेशंस प्रोड्यूस हो जाएं तो भी ये मेडिसिन इफेक्टिव है। और हम देखें तो जो इसके अंदर बहुत ही अच्छा रोल है इसका लाइम्स डिसीज़ के अंदर, मीन्स अगर वो टिक्स के कारण अगर ये बीमारी हो जाती है तो भी ये बहुत ही अच्छा असरदार रोल करती है। इसके अलावा एंथ्रेक्स एक डिसीज़ है, उसमें भी जो कि बेसिलस एंथ्रेक्स के कारण भी होती है और उसमें भी Azithromycin बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। इसके अलावा यह एक जो मेडिसिन होती है वो हमेशा डॉक्टर के एडवाइस में लेनी है आपको, और कभी भी खुद से प्रिस्क्रिप्शन नहीं लेना है, अंडरटेकन नहीं करना है इस मेडिसिन को। और नॉर्मली देखा गया है कि अगर आप Azithromycin 500 mg है तो वो आप अगर नॉर्मल बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो एक दिन में एक बार three to five days commonly इसको ले सकते हैं, लेकिन अपनी मन मर्जी से ही आपको ये मेडिसिन को लेना बंद नहीं करना चाहिए। उसके लिए कुछ स्पेसिफिक टेस्ट पहले से ही कर लेने चाहिए। अब हम जानें क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। सो साइड इफ़ेक्ट्स में अगर हम देखें तो इसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है समझने के लिए कि वैसे तो इसके पर्टिकुलर साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन हमेशा हमको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि ये मेडिसिन हमको रेगुलरली कब लेनी है और कितने वक्त लेनी है और किस क्वांटिटी में लेनी है। सो, ज़्यादातर अगर हम देखें तो नोशिया, वॉमिटिंग रह सकता है, इसके अलावा डायरिया रह सकता है, और डायरिया इसके अंदर स्पेसिफिक होता है, ज़्यादातर लोगों को ये समस्या होती ही होती है, इसलिए डायरिया इसके अंदर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता ही मिलता है।
और हम देखें इस बॉडी के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्रकार के एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि इचिंग महसूस हो सकती है या फिर शरीर में रैशेज़ वगैरह हो सकते हैं, तो ये ज़्यादातर देखने को मिलता है। और इसके अलावा जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो कॉमनली लीवर की प्रॉब्लम से रिलेटेड होते हैं। अगर लीवर के अंदर कुछ डिफरेंट चेंजेस देखने को मिलते हैं और कई बार विजन में भी प्रॉब्लम आता है और हियरिंग लॉस भी होने का डर रहता है। सो, ये हमेशा या समझना पड़ेगा कि ये डॉक्टर्स की एडवाइस में ही ये मेडिसिन को लिया जाए। और ये 250 के फॉर्म में भी अवेलेबल होती है और अच्छा यूज़ है, लेकिन आपको कोशिश करनी है कि आप एंटीबायोटिक्स ज़्यादा ना लें क्योंकि लीवर के लिए इतनी अच्छी नहीं होती है। So thank you friends.